Hey guys, welcome to my channel. तो आज की पहली अपडेट Google की तरफ से है। तो Google की नई अपडेट के अनुसार Google अब हर 18 महीने में हर व्यक्ति की Google browsing history, location app history delete कर दिया करेगा। मतलब अब वो किसी का भी डेटा लाइफ टाइम के लिए स्टोर नहीं करेगा, 18 महीने के अंदर ऑटोमेटिक डिलीट कर देगा। हमारी अगली अपडेट whatsapp की तरफ से है। तो whatsapp जल्दी लॉन्च करने वाला है एनिमेटेड stickers का फीचर, जिसमें आप चैट्स में एनिमेटेड स्टिकर का यूज़ कर पाएंगे। तो ये whatsapp की अगली अपडेट में आपको मिल जाएगा। तो हमारी अगली अपडेट nasa की तरफ से है, जहां पर nasa के साइंटिस्ट ने डिस्कवर किया है एक छोटा planet जो कि neptune के जितने साइज़ का है, और वो एक स्टार AU MIC नाम के स्टार को ऑर्बिट करता है और उस planet का नाम AU MIC b है। ये पृथ्वी से 32 light years दूर है। इस planet के बारे में ख़ास बात यह है कि ये जिस स्टार को ऑर्बिट करता है, जिसका नाम AU MIC है, ये अभी इतना नया स्टार है कि अभी भी इसके डस्ट क्लाउड इसको ऑर्बिट करते हैं। तो हमारी अगली न्यूज़ Chandrayaan 3 के लिए है। तो आपको याद होगा Chandrayaan 2, जिसमें soft landing नहीं हो पाई थी और Chandrayaan 2 फेल हो गया था। तो jadavpur university के रिसर्चर्स रिसर्च कर रहे हैं कि soft landing कैसे इंश्योर की जाए। इस रिसर्च में सिमुलेशन का प्रयोग किया जा रहा है। डोमेस्टिक अप्लायंस बनाने वाली कंपनी Ambrane ने इंट्रोड्यूस किया है Ambrane ASP-10 smart plug, जिसको कि आप अपनी आवाज़ से कंट्रोल कर सकते हैं और इसके अंदर Amazon Alexa, Google Assistant से भी इसको कंट्रोल किया जा सकता है। और इसके अंदर Inbuilt wifi लगा हुआ है, जिससे आप अपने मोबाइल से किसी भी प्लग को ऑन ऑफ कर सकते हैं दुनिया में कहीं भी बैठे हुए। और आप इससे डिवाइस का पावर यूजेज भी ट्रैक कर सकते हैं अपने मोबाइल पे। और ये शॉर्ट सर्किट होने से भी बचाता है। इसकी कीमत सिर्फ 899 रुपये में लॉन्च किया गया है। Mercury पॉइजनिंग बहुत ख़तरनाक चीज़ है और हर साल काफ़ी लोग Mercury पॉइजनिंग की वजह से मर जाते हैं। लेकिन एक चौंकाने वाली खबर आई है कि Mercury पॉइजनिंग फ़िश में पाई गई है, वो भी mariana trench, जो कि डीपेस्ट ओशियन है अर्थ का। अर्थ की सबसे डीपेस्ट जगह है mariana trench. वहाँ के ओशियन में फिशेस में alarming level of mercury poisoning पाई गई है। हमारी अगली खबर अंतरिक्ष से जुड़ी हुई है, जहाँ पर वैज्ञानिकों का दावा है कि Pluto ग्रह की सतह के अंदर एक छुपा हुआ अंडरग्राउंड ओशियन हो सकता है, क्योंकि जब Pluto ग्रह बना होगा तो उसकी गर्मी उसके सतह के नीचे कैद हो गई होगी, जिससे उसकी सतह के नीचे एक लिक्विड ओशियन भी हो सकता है। वैसे तो Pluto ग्रह सूर्य से इतनी दूर है कि उस जगह सिर्फ बर्फ़ ही मिल सकती है, लेकिन सतह के अंदर गर्मी कैद हो जाए तो शायद वहाँ पे लिक्विड मिल सकता है।